इंट्रोड्यूस करने का भी मन नहीं कर रहा खुद को, क्योंकि भारत जिस तरह से ये मैच हारा है, हारा नहीं यार, हारा शब्द ना बहुत छोटा पड़ गया आज का दिन। मतलब डिक्शनरी में अगर हारे शब्द के कोई और पर्यायवाची होता तो मेरे ख्याल से वो सही होता, बट जिस तरह से भारत हारा है, दस विकेट से मैच हारा है, ग्यारह ओवर में मैच खत्म हो गया। मिचेल मार्श नाबाद लौटे, ट्रेविस हेड नाबाद लौटे और पूरा मैच जो है वो मतलब क्या कहूँ मैं, मिचेल मार्श ने सत्तर मारे, ट्रेविस हेड इक्यावन मारे, बावन रन मारे, I think इक्यावन बावन। तो यार क्या मतलब आ, मैं स्पीचलेस हूँ बिल्कुल। छियासठ रन मिचेल मार्श छत्तीस गेंदों में, ट्रेविस हेड इक्यावन रन तीस गेंदों में और ग्यारह ओवर में मैच खत्म हो गया। ग्यारह ओवर में एक सौ अट्ठारह रन चेज हो गए भाई साहब उस पिच पर जहां पर भारत एक सौ सत्रह पर ऑल आउट हो गया था। अब किसको दोष दें? क्या पिच को दोष दें? क्या बल्लेबाजी को दोष दें? क्या गेंदबाजी को दोष दें? क्या कप्तानी को दोष दें? मतलब किसको दोष दें? कैसे आ, क्या मैं समझ नहीं पा रहा भाई कि मतलब क्या हुआ क्या है आज। ठाकुर साहब बोल रहे भाई मजा नहीं आया आज के मैच में बहुत ही बुरे तरीके से। पारस बोल रहे हैं पनौती को बोलो आज भी नाचे रे, नाचो नाचो पर। अच्छा विराट कोहली को बोल रहे हैं। यार यहाँ ना हर किसी की आ, मतलब खिंचाई होनी चाहिए। मतलब सबसे बड़ी जीत अगर भारत के खिलाफ वनडे में ऑस्ट्रेलिया ने जीत या दो सौ सबसे बड़ी जीत है किसी टीम की भारत के खिलाफ। भाई एक मैच के हार गए, यहाँ टाइटल लग गया कि कैसे वर्ल्ड कप जीतेंगे, गिरगिट भी इतनी जल्दी रंग नहीं बदलते। आ, दीपक भाई जिस तरह से मैच हारी है भाई, तो वर्ल्ड कप क्या आपको लगता है ऐसे जीतेंगे हम? आपसे ही सवाल है दीपक भाई। ठीक है हमने टाइटल लगाया, टॉपिक लगाया, बट आप बताओ क्या ऐसे वर्ल्ड कप जीतेंगे हम? हमारे घर पर खेल रहे हैं, ऐसे बुरी तरह से रौंदा जाएगा हमें। अब वर्ल्ड कप में हम ऐसे खेलेंगे, ऑस्ट्रेलिया से भिड़ना पड़ेगा इन्हीं मैदानों पर। विशाखापट्टनम हो गया, दिल्ली हो गया, बेंगलोर हो गया, चेन्नई हो गया, अहमदाबाद हो गया, मुंबई हो गया, यहीं पर खेलना है हमें, यहीं पर मैचेस खेलने हैं, यहीं पे होम ग्राउंड है हमारा, होस्ट है हम इस वर्ल्ड कप के। तो सच में ऐसे जीतेंगे क्या? आप बताइए ना दीपक भाई, क्या आपको सेटिस्फेक्शन जीत लगी क्या? बताइए आप मुझे। वर्ल्ड कप की बात ना करें तो किसकी बात करें, बताओ आप। राहुल तेवतिया, यार क्या मजाक चल रहा है भाई, कुछ समझ नहीं आ रहा। राहुल भाई मजाक ही था भाई, इंटरनेशनल नहीं खेला गया आज, आज गली cricket खेला गया है ऑस्ट्रेलिया की तरफ से और पूरी तरह से नेस्ता नाबूद कर दिया भाई। मुझे तो बहुत मजा आया। cricket विद आशिक भाई, इंडिया की हार देखकर अगर आपको मजा आ रहा है तो यार फिर क्या बोल सकते हैं। हीरोइक भाई बोल रहे हैं आज नहीं जीते तो थर्ड ओडीआई जीतेंगे। यार हीरोइक भाई इस उम्मीद, झूठी उम्मीद के साथ कब तक? मतलब ठीक है उम्मीद रखना चाहिए, बट ऐसे हराएंगे तो यार इंडिया का तो मनोबल एकदम मतलब नेगेटिव में चला गया, पाताल लोक में चला गया। rohit sharma की वजह से ये मैच आ रहा है। रमजान अली और इमरान मलिक की, उमरान मलिक को जगह देना पड़ेगा, इमरान मलिक को खिलाएंगे तो ये मैच नहीं नहीं रमजान अली भाई, उमरान मलिक का यहाँ पे कोई सवाल ही नहीं है। इंडिया टीम बैलेंस्ड उतरी थी, इंडिया की बल्लेबाजी यूएई से भी शायद बदतर थी आज की, और ऐसा लगा ही नहीं कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच मैच हो रहा है, ऐसा लग रहा है कि ऑस्ट्रेलिया और नेपाल की बीच जो भी छोटी टीमें हैं, एसोसिएटेड नेशंस हैं, जिन्हें अभी इंटरनेशनल का प्रॉपर तबका तमगा भी नहीं मिला है खेलने का, टेस्ट वगैरह का, टेस्ट नेशन नहीं है, उनकी तरह से खेले इंडिया। और हमारे घर पर आ, जब तक बायलैटरल नहीं करोगे तो सबका कैसे मिलेगा, हारना जरूरी है। यार हीरोइक भाई क्या बोलें यार, जब तक धोनी को नहीं चलाएंगे वापस तो ये मैच इंडिया को कभी वर्ल्ड कप जीता सकता है, तो पंड्या की तरफ से वर्ल्ड कप दे सकती है। रमजान अली भाई धोनी भी क्या करेंगे यार, ठीक है माना धोनी कैप्टन बहुत तगड़े थे, बट यार टीम को परफॉर्म करना पड़ेगा ना यार, कैसे होगा यार। मैं मतलब गुस्सा भी हूँ, निराश भी हूँ, मैं क्या कहूँ। मुझे तो रोहित ही पनौती लग रहा है। राहुल भाई ऐसा नहीं है भाई, जब जीत पर सब पनौती पनौती करते तो यार पर क्यों नहीं जाता इसका नाम। आ, पारस कटियाल भाई आ, यार भाई आ, विराट को इस तरह से अकेले आप नहीं दोष दे सकते, पूरी टीम को दोष देना चाहिए। आज स्टार्क ने वर्ल्ड क्लास बॉलिंग दिखाई भाई, मतलब समा बांध दिया। देखिए ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग देखिए, ट्रेविस हेड इक्यावन रन पर नॉट आउट थे और तीस गेंदों में दस चौके लगाए और एक भी छक्का नहीं, नॉट आउट थे भाई। आ, अलग लेवल की बल्लेबाजी की इन्होंने और मिचेल मार्श साथ में अलग लेवल की, मतलब पिच बदल गई शायद ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग के टाइम। हमारे साथ अनुज भाई हमारे सहयोगी मौजूद हैं, उनसे भी बात करेंगे, बट अभी पहले आपको ग्राफिक्स के जरिए बता रहे हैं ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग। ट्रेविस हेड इक्यावन रन पर नाबाद थे, तीस गेंदों में दस चौके, दस ग्यारह ओवर में ये मैच खत्म हो गया भाई। और क्या बोलें, डेढ़ बजे मैच स्टार्ट हुआ है अनुज, और डेढ़ से हो गए ढाई, साढ़े तीन, साढ़े चार, साढ़े चार घंटे में वनडे मैच खत्म हो गया।
अनुज आज अनुज के बैठने का मन नहीं था, आपने क्यों बैठा ला?
हाँ मजबूरी। आपसे जानना चाहेंगे ना हम कि भाई आप किस तरह से देखेंगे इस मैच को।
देखिए मेरे को लगता है ऑस्ट्रेलिया टीम अपने बैक में पिच को भर करके लाई थी और इंडिया टीम पिच को नहीं लेकर के आई, तो रेडीमेड पिच मिली इंडिया टीम को और बनी बनाई पिच मिली ऑस्ट्रेलिया टीम को।
हम्म। हाँ।
यानी अरे यार सेम पिच में एक खिलाड़ी टीम मार रही छक्के के ऊपर छक्के, अरे एक भी विकेट नहीं गिरे, दोनों लोग पचासा पचासा मार के चले गए।
हम्म। हम्म।
आपको शर्म से डूब मारना चाहिए यार
हम्म हम्म। सही बात है।
कि आप क्या क्या बदतमीजी कर रहे हो खेल के नाम में, देश का नाम डुबाने में लगे हुए हो। फिर कहते हो यार इंडियन प्लेयर का सपोर्ट नहीं करते हो।
हम्म हम्म।
मैं इसी वजह से रेलता हूँ।
हम्म।
टॉप ऑर्डर खत्म हो गया, यहाँ पे दो खिलाड़ी आके पूरा मैच जिता के चले गए। चलो पिछले बार ट्रेविस हेड आउट हो गए थे, ठीक है, मोहम्मद सिराज का शिकार हो गए थे, लेकिन इस बार उन्होंने टिक कर खेले ना। यहाँ पे मैं दाद दूंगा स्टीवन स्मिथ की कप्तानी को, क्या सोच थी भाई बंदे की।
हम्म।
जब से आया टेस्ट सीरीज के बाद बंदे मैच के ऊपर मैच जिताना चालू कर दिया है, अलग जान फूक दिया भाई।
अलग अलग जान फूक दी है। हम्म हम्म।
बंदे की फिटनेस हो, बंदे का गेम स्ट्रेटजी हो, कैच हो, कुछ भी हो, एवरीथिंग माशाल्लाह।
कैच हो, बल्लेबाजी हो।
और हम क्यों ना क्या कहते तारीफ करें ऑस्ट्रेलियन प्लेयर की।
हम्म। हम्म वही बात है ना। आ, राहुल भाई बोल रहे दोपहर रोहित टॉस पर बोल रहा था Ishan out, I am coming in India today match out, India today match out. बिल्कुल अगले मैच में 400 से ज्यादा तक टारगेट देगी टीम इंडिया और एक तरफा मैच जीतकर मुंह तोड़ जवाब देगी ऑस्ट्रेलिया को, तो मजा ही आ जाएगा यार। ऐसा भाई मुझे लगता है सपनों में ही हो पाएगा फिलहाल, क्योंकि आज तो जो परफॉर्मेंस हुई है और ट्रेविस हेड के बाद हमारा जो मिच, मिचेल मार्श वाला ग्राफिक है वो भी बताएंगे और टीम इंडिया की बैटिंग भी बताएंगे और बाकी जो आपको और भी ग्राफिक्स के जरिए दिखाएंगे।
तो कमेंट आप करते रहिए, बताइए आपकी भाई क्या हाल है, मतलब किस तरह से किस तरह से आ, जो है ट्रेविस हेड के बाद हम मिचेल मार्श के भी आपको बताएंगे और किस तरह से आप लोग को लगता है आज की हार के ऊपर क्या कहना चाहिए, किसकी दो, किसका दोष है आखिर, आखिर दोष किसका है, किसके ऊपर हम जो है आ, आ, इस चीज को रखें, क्रिटिसाइज करें।
दोष हम देंगे दे, दोष हम देंगे खुद की किस्मत पर और खुद के खिलाड़ी पर जो हम लोगों ने इतना भरोसा कर लिया, हम मेन दोष देंगे उन पर।
हाँ। हम्म। हाँ।
हम किसी भी खिलाड़ी को दोष नहीं दे रहे हैं। प्रॉब्लम यह है कि आपकी गेम स्ट्रेटजी अच्छी नहीं थी, जिस वजह से आपने
हम्म। बट
अच्छे खासी मैच की लंका लगा दी।
हम्म। बट बहुत बड़ी बात होती है असलियत, ये टीम इंडिया अभी भी फॉर्म में आ, नजर नहीं आ रही है, बड़े फैसले की जरूरत है। यार बड़ा फैसला क्या लोगे सिद्धार्थ भाई महापात्रा? सागर भाई, सागर भाई आ गए हैं, तो सागर भाई से हम यही पूछेंगे कि भाई क्या हुआ, मतलब हमने बोला था आपसे और आप बोल रहे थे कि आप चैनल पे नहीं आओगे और
अरे कोई बात नहीं यार, इनकी वजह से हम अपने भाइयों को कैसे छोड़ दें यार।
नहीं नहीं मैं ये बोल रहा हूँ सागर भाई को इतना भरोसा कैसे था टीम इंडिया पर, मैं ये बोल रहा हूँ।
अरे उनको ऐसा लग रहा होगा ना जैसे टीम इंडिया नहीं पड़ गई, शायद पिच खराब होगी तो ऑस्ट्रेलिया को भी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा।
हम्म। हाँ।
लेकिन प्रॉब्लम ये हो गई ना, ऑस्ट्रेलिया ने इतने मंझे तरीके से खेल खेला कि इंडिया को संभलने का मौका नहीं दिए।
हाँ।
देख रहे थे क्या कहते हैं आपके रविंद्र जडेजा कैसे मुंह लगा के बैठे हुए थे, और वैसे ही पूरे देश की टीम मुंह लटका के बैठे हुए जैसे रविंद्र जडेजा बैठे हुए थे।
हम्म बिल्कुल। आप देखिए जो इंडिया की बैटिंग के ग्राफिक्स भी आपको दिखाते हैं, ऑस्ट्रेलिया के तो हमने आपको दिखा दिए, ट्रेविस हेड दिखा दिया, मिचेल मार्श दिखा दिया, तो वो तो खैर दो ही बल्लेबाजों ने पूरा मैच खत्म किया, बट भारत की बल्लेबाजी का फ्लॉप प्रदर्शन क्या रहा फोटोज के जरिए आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए कप्तान साहब थे आज के, तेरह रन पंद्रह गेंदों में दो चौके, अननेसेसरी शॉट खेला है मिचेल स्टार्क की गेंद पर और आउट हो गए। और पूरा टेस्ट मैच से लेके अभी ओडीआई में बैटिंग फेल हो रहा है, सिद्धार्थ भाई बोल रहे, बिल्कुल भाई। राहुल भाई बोल रहे हैं इनकी तरफ तो देख के लगता है एक सौ उनचास का हॉटस्टार का रिचार्ज भी महंगा लग रहा है। यार सही बात है यार, आप इतनी उम्मीदों से इतने मेहनत से आप देखते हो और आपको ये मिलता है। शुभमन भी नहीं खोला भैया दो गेम में आज चलते हुए मिचेल स्टार्क की थी और सेम वही वैसे ही आउट हुए जैसे पहले मैच में आउट हुए थे। टॉप
भाई गुस्सा तो मुझको सूर्य कुमार यादव के ऊपर लग रही है भाई, बंदे के ऊपर इतना भरोसा मैच जिताया गया ना, लेकिन भाई मैच को जिताने की उम्मीद छोड़ दी, मैच को लाइन पे नहीं ला पा रहे हैं।
हम्म। हम्म नहीं पर सिर्फ सिर्फ सूर्या पे क्यों अनुज, सिर्फ सूर्या पे क्यों?
भाई मैं सूर्या पे नाराज हूं, मैं गिल पे नाराज हूं, मैं विराट कोहली पर भी थोड़ा सा नाराज हूं, मैं rohit sharma पे भी यार तेरह रन पे भाई मैं पूरी बल्लेबाजी पे नाराज हूँ।
पूरी बल्लेबाजी, पूरी बल्लेबाजी पर। हाँ।
बॉलिंग कितना संभालेगी यार जब आप तक जब तक उनके ऊपर कोई प्रेशर नहीं था, इसलिए वो बल्ले बॉलर्स को हंसा हंसा के मार रहे थे।
भाई सही बात।
अगर उनके पास थोड़ा सा भी प्रेशर होता तो क्या कहते हैं ऐसा खेल हो सकता था।
हम्म।
केएल राहुल पर भरोसा था क्योंकि के एल राहुल पिछला मैच जीता थे, नौ रन में आउट हो गए।
हम्म। हाँ।
ये क्या तरीका हुआ? हार्दिक पांड्या एक रन में आउट हो गए, पिछली बार कप्तानी किया, तीन गेंद खेले निपट गए। क्या मतलब था ये सब चीजों का?
हम्म हम्म। ये मुझे 2021 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की हार याद आती, पाकिस्तान ने जब 10 विकेट से पेला था, और अभी 2022 में फिर से जब इंग्लैंड ने सेमीफाइनल में हमें जो है हराया था, वही जो मुझे हार याद आई, दस दस विकेट से हराया हमें, इंग्लैंड ने हराया था, उससे पहले पाकिस्तान ने हराया।
बिल्कुल बिल्कुल वही ना, बिल्कुल भाई देखिए जैसे विराट कोहली, चलो 31 रन इस बार बनाया 35 गेंदों में, लेकिन विराट कोहली ये उम्मीद नहीं किया 30-30 रन 32-32 रन बना करके आप आउट हो जा रहे हो, क्या मजाक लगा रखा है
हम्म। हाँ। हम्म। वही बात है। देखिए पांच विकेट मिचेल स्टार्क लेकर गए और man of the match undoubt undoubtedly जो है वो बनेंगे और कोई डाउट नहीं है इसमें। आ, मुझे कुछ नहीं कहना है, सागर भाई बोले सॉरी यार, सागर भाई आप सॉरी मत बोलिए यार, बस ये बोल रहे हैं कि यार इंडिया के बल्लेबाज कब सॉरी बोलेंगे और बोलेंगे कि हाँ ठीक है हमसे गलती हुई है।
भाई, हमारी कोई गलती नहीं ना आपकी कोई गलती, हम लोग तो फैंस, हम लोग प्रेडिक्ट कर सकते हैं और इनकी वजह से हम क्यों क्या कहते हैं आपस में एक दूसरे को लड़ाई करें, प्रॉब्लम हमको इनको रेलना चाहिए मिल करके।
हम्म। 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 हाँ ठाकुर साहब बोल रहे हैं एक विकेट भी टीम इंडिया ऑस्ट्रेलिया की और दस विकेट जीत गई। यार वो पाकिस्तान वो इंग्लैंड वहीं से।
यहाँ पे मैं यहाँ पर।